प्रदीप मिश्रा जी की कथा स्थल पर मंच के पीछे 21 फीट ऊंची शिवलिंग का निर्माण किया जा रहा है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, आज हम फिर पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जो कथा राजगढ़ में होने जा रही है उस स्थल पर पहुंचे हैं। यहाँ पर पंडित प्रदीप मिश्रा जी की 19 अगस्त से 23 अगस्त तक भव्य शिव महापुराण कथा का आयोजन राजगढ़ में होगा, जिसकी तमाम तैयारियां राजगढ़ में चल रही हैं। पीछे देखिए आप किस तरह से 21 फीट ऊंची शिवलिंग का निर्माण किया जा रहा है। जो यह शिवलिंग है ये पूरी तरह से रुद्राक्ष से इस शिवलिंग को सजाया जाएगा, जिसकी तैयारियां यहाँ पर किस तरह से की जा रही है। पीछे आप देखिए, यह शिवलिंग आपको यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं को इस शिवलिंग का दर्शन अवश्य होगा। यह शिवलिंग पूरी तरह से रुद्राक्ष से यहाँ पर सजाई जाएगी। तमाम तैयारियाँ पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जो 5 दिवसीय शिव महापुराण कथा राजगढ़ में होने जा रही है उसको लेकर तैयारियां यहाँ पर की जा रही है। यहाँ पर वाटरप्रूफ डोम आने वाले श्रद्धालुओं को बैठने की व्यवस्था के लिए यहाँ पर किए गए हैं। यहाँ पर पंखे भी यहाँ पर लगाए गए हैं, जिससे श्रद्धालुओं को कोई गर्मी का एहसास ना हो। इसके लिए तमाम तैयारियां यहाँ पर पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जो शिव महापुराण कथा है इसको लेकर की जा रही है। यहाँ पर आने वाले श्रद्धालुओं को बैठने के लिए भी यहाँ पर मेटी वगैरह पूरी व्यवस्थाएं यहाँ पर की जा रही है। यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं को कोई असुविधा ना हो, इसकी तमाम तैयारियां यहाँ पर राजगढ़ में पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जो कथा 5 दिवसीय शिव महापुराण कथा राजगढ़ में होने जा रही है, इसकी तमाम तैयारियां यहाँ पर की जा रही है। आगे की पूरी तैयारियां हम आपको इस चैनल के माध्यम से दिखाएंगे। हम देखिए किस तरह से पंडित प्रदीप मिश्रा जी की कथा स्थल पर मंच के पीछे 21 फीट ऊंची शिवलिंग का निर्माण किया जा रहा है। श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी की कथा जो राजगढ़ में होने जा रही है, इस कथा में यहाँ पर बनाई जा रही है, किस तरह से यहाँ पर उसका निर्माण किया जा रहा है कि देखिए पूरी रुद्राक्ष से यह शिवलिंग तैयार हो रही है। यहाँ पर किस तरह से इसकी तैयारियाँ यहाँ पर राजगढ़ में की जा रही है। तमाम तैयारियाँ राजगढ़ में पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जो शिव महापुराण कथा 19 अगस्त से 23 अगस्त तक जो राजगढ़ में होगी उसको लेकर तमाम तैयारियां यहाँ पर राजगढ़ में की जा रही है। देखिए शिवलिंग को थोड़ा जूम करके दिखा दीजिए किस तरह से यहाँ पर पंडित प्रदीप मिश्रा जी की राजगढ़ में होने वाली कथा में शिवलिंग तैयार हो रही है। किस तरह से यहाँ पर तैयारियाँ शिवलिंग को लेकर की जा रही है। यह शिवलिंग यहाँ पर पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जो राजगढ़ में कथा होगी उसके मंच के जस्ट पास में यह शिव-, शिवलिंग आपको राजगढ़ में देखने को मिलेगी। यह शिवलिंग का काम किस तरह से यहाँ पर चल रहा है।
किस तरह से यहाँ पर जो शिवलिंग को निर्माण कर रहे हैं वह लगे हुए हैं। दिन रात इस शिवलिंग को बनाए जा रहे हैं। कितनी 21 फीट ऊंची शिवलिंग यहाँ पर राजगढ़ में बनने जा रही है। देखिए किस तरह से यहाँ पर ये फैन वगैरह रखे हुए हैं, पंखे यहाँ पर जो पांडाल में लगने वाले पंखे हैं वो भी यहाँ पर तैयार किए जा रहे हैं। यहाँ पर बड़ी ही जोरों से यहाँ पर पंडित प्रदीप मिश्रा जी की 5 दिवसीय कथा को लेकर तैयारियाँ राजगढ़ के अंदर की जा रही है। यहाँ पर पार्किंग व्यवस्था, पूरी व्यवस्था यहाँ पर पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जो कथा रहेगी उसमें रह की जाएगी। वहीं श्रद्धालुओं को आने के लिए यहाँ राजगढ़ के पास में ब्यावरा है, ब्यावरा रेलवे स्टेशन भी है, जहाँ से श्रद्धालु ब्यावरा से यहाँ राजगढ़ करीबन 30 किलोमीटर पड़ता है, जो राजगढ़ आ सकते हैं। ब्यावरा से जब राजगढ़ आते हैं उसी रास्ते पर पंडित प्रदीप मिश्रा जी का जो पांडाल यहाँ पर सजाया जा रहा है। वहीं रास्ते में हाईवे पे ये पांडाल पंडित प्रदीप मिश्रा जी का आपको देखने को मिलेगा। तमाम तैयारियां पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जो राजगढ़ में 5 दिवसीय कथा होने जा रही है उसकी यहाँ पर की जा रही है। तमाम व्यवस्था, हर अपडेट पंडित प्रदीप मिश्रा जी के हम आपको इस चैनल के माध्यम से देंगे। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर अवश्य करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।